फॉर्म अप्लाई के टाइम ये नहीं सोचना कि छब्बीस हजार वैकेंसी है, हमारा नौकरी होगा कि नहीं होगा, भाड़ में जाए वैकेंसी कितनी भी आए, बस फॉर्म अप्लाई करना। और फॉर्म अप्लाई करने टाइम ही मन में सोच लेना है कि ये एक वैकेंसी है, ये मेरे नाम है, बस ये वैकेंसी और किसी के पास नहीं जाएगी। ये एसएसएफ की वैकेंसी मेरे नाम है, सीआईएसएफ की वैकेंसी मेरे नाम है, बीएसएफ की वैकेंसी मेरे नाम है। जय हिंद दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। SSC GD 2024 की नई भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन कल रात को आ चुका है और इसके फॉर्म अप्लाई 24 नवंबर से स्टार्ट है। तो SSC GD के फॉर्म अप्लाई करने से पहले कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। एक गलती और पूरा लाइफ बर्बाद। आप एग्जाम भी दोगे, आपका स्कोर में बता दूं 160 में से 142 नंबर भी रहेगा, फिर भी आपको फिजिकल में नहीं बुलाया जाएगा, सिर्फ एक गलती के कारण। आप अगर एक गलती कर दोगे तो SSC GD में आप भैया फिजिकल भी पास करोगे, एग्जाम भी पास करोगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भगा दिया जाएगा, सिर्फ एक गलती के कारण। तो वो गलती नहीं करना है। सबसे बड़ा चीज क्या होता है, फॉर्म अप्लाई के टाइम होता है। अगर इस बार आपने एक चीज भी गलती कर दी तो पूरा आपका लाइफ बर्बाद हो जाएगा। इसलिए फॉर्म अप्लाई के टाइम पूरा पूरी ध्यान रखना है, किन बातों का ध्यान रखना है और क्या चीज हमें ठीक से अपलोड करना है वहां पे, उसके बारे में इस वीडियो आपको बताने वाला हूँ। वीडियो आप शुरू से एंड तक जरूर देखना, वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है मेरे भाई। ये वीडियो अपने सारे दोस्त को शेयर कर देना जो भी SSC GD के फॉर्म को अप्लाई करना चाहता है, क्योंकि ये वीडियो अगर उसने नहीं देखा, अगर उसने कुछ भी गलती कर दिया तो उसका लाइफ पूरा बर्बाद हो जाएगा। नेक्स्ट ईयर ऐसा ही हुआ था, अप्रोक्स 1500-1600 बच्चों का एग्जाम में अच्छा भी स्कोर था, बट रिजेक्शन लिस्ट का एक अलग से भाई पीडीएफ निकाला गया था एसएससी की तरफ से, जिन बच्चों ने माइग्रेंट का ऑप्शन में क्लिक कर दिया था एससी एसटी ओबीसी करके, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों का ऐसा होता है, इसलिए फॉर्म अप्लाई के टाइम बहुत बातों का ध्यान रखना है। और ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है आप सभी के लिए, तो वीडियो आप शुरू से एंड तक जरूर देखना, वीडियो आपके लिए बहुत सारा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप SSC GD 2024 की नई भर्ती के फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, सबसे बड़ी बात क्या है तो देखिए, फॉर्म अप्लाई के टाइम तीन बातों का ध्यान रखना है। सबसे बड़ी बात, अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई भी चीज गलत है तो then दोस्तों जिस टाइप से आपके मैट्रिक और प्लस टू सर्टिफिकेट आपका नाम है, आपके पापा का नाम है, वही चीज आपको सेम फॉर्म अप्लाई के टाइम देना है। अगर आप जनरल कैटेगरी तो आपको जनरल कैटेगरी ही वहां पे सिलेक्ट करना है और मैट्रिक का जो रोल नंबर है वो रोल नंबर की जगह पे रोल नंबर डालना है, सीरियल नंबर की जगह सीरियल नंबर डालना है। ऐसा नहीं हो कि आप रोल नंबर की जगह सीरियल नंबर डाल दो, सीरियल नंबर की जगह रोल नंबर डाल दो। नेक्स्ट ईयर बहुत सारे बच्चों का ऐसा हुआ था और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्शन का भी सामना करना पड़ा था। रिजेक्शन स्लिप भी मेरे पास पड़ा, बोलोगे तो आपको यहाँ पे मैं दिखा दूंगा, सिर्फ एक गलती के कारण। तो इस फॉर्म अप्लाई के टाइम पूरा पूरी ध्यान रखना है। नेट पार्लर वाला आपका लाइफ बनाने नहीं आएगा, आपको अपना लाइफ बनाना है तो आपको दोस्तों फॉर्म अप्लाई के टाइम पूरा पूरी वहां पे ध्यान रखना है कि क्या चीज गलती हो रही है और एक्चुअली देखना है। नेक्स्ट ईयर क्या हुआ था, बहुत बच्चों ने माइग्रेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया था, ठीक है। माइग्रेंट का ऑप्शन होता है, उनको लगा कि हम इस स्टेट से दूसरे स्टेट जा रहे हैं तो इसको होता है, पर दोस्तों उन्होंने क्या किया था, पाकिस्तान के जो रिफ्यूजी होते हैं वहां पे मार दिया था, क्लिक कर दिया था, उनको पता ही नहीं कि भाई क्या होता है। तो एक्चुअली वो सब चीज को ज्यादा फोकस करना है। आप अगर जनरल कैटेगरी तो आपने जनरल में ही फॉर्म अप्लाई करना है, एससी एसटी कैटेगरी तो एसटी में, ओबीसी हो तो ओबीसी में, और जिस स्टेट में आप रहते हो उसी स्टेट का आपको दोस्तों सिलेक्ट वहां पे करना है, क्योंकि दोस्तों उस स्टेट का आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं होगा, मूल निवास प्रमाण पत्र, तो आपको डायरेक्ट रिजेक्शन का सामना करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में एक बात वो लोग नहीं सुनते मेरे भाई, डायरेक्ट रिजेक्ट ठोकते हैं कि भाई जाओ हो गया तुम्हारा।
तो भाई उस टाइम पे कोई सुनने नहीं आएगा। इसीलिए अभी मेन फोकस आपको दोस्तों सबसे अच्छा फॉर्म अप्लाई के टाइम इन चीजों का करना है। अगर वो चीज में आपका थोड़ा सा भी गलती हो गई तो भाई रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है, मूल की बात है मेरे भाई, इसलिए वो चीज को सबसे ज्यादा ध्यान रखना है। देन दोस्तों ये चीज हो गई आपके पापा का नाम, मम्मी का नाम, देन दोस्तों आपके कास्ट कौन सा है, देन दोस्तों आप कौन से एरिया से बिलोंग करते हो, ये ये दोस्तों जो तीन चार चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पे कुछ भी गलती होगा बाद में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भोगना पड़ेगा। और अगर दोस्तों मैं बता दूं रिफ्यूजी वगैरह पे आप क्लिक कर देते हो तो बाद बाकी मैं बता दूं आप एग्जाम भी दोगे लेकिन आपका फाइव फिजिकल के रिजल्ट नहीं आएगा, एक अलग से आपका रिजेक्शन पीडीएफ आ जाएगा, उसमें आपका नाम होगा, बाद में आप रोक के भी कुछ नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट ईयर बच्चों के साथ ऐसे ही हुआ था, तो उस चीज का आपको ध्यान रखना है। देन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात पांचवा, ये क्या है, पोस्ट प्रेफरेंस का ऑप्शन। इसको भी आपको बहुत ही ध्यान से सिलेक्ट करना है। आपने एक बार जो भी पोस्ट प्रेफरेंस में सबसे फर्स्ट भाई चॉइस कर लिया है वहीं पे दोस्तों आपका सर्विस होने वाला है। चाहे दोस्तों आपने बीएसएफ में क्लिक किया हो पोस्ट प्रेफरेंस का ऑप्शन में कि नहीं हमें बीएसएफ में सर्विस करना है, चाहे आपके 160 में से 185 नंबर क्यों ना हो, तो भी दोस्तों आपको एसएसएफ नहीं मिलेगा, तो ही आपको बीएसएफ ही मिलेगा। तो अपने हिसाब से आपने पोस्ट प्रेफरेंस सिलेक्ट करना है, एक भी गलती नहीं करनी है। अगर आप एक भी गलती करोगे तो भैया इसका खामियाजा बहुत ज्यादा आपको भुगतना पड़ सकता है, इसलिए पोस्ट प्रेफरेंस के ऑप्शन में पूरा ध्यान से क्लिक करना है। और अगर आपको कोई भी पोस्ट के बारे में नहीं पता, जैसे बीएसएफ, असम राइफल, एसएसबी, तो इन सब के बारे में कल मैं एक सेपरेट वीडियो लाने वाला हूं जिसमें मैं सारे पोस्टों का, जितने भी आपके पोस्ट हैं सबके बारे में आपको रियल इन्फॉर्मेशन दूंगा और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये फोर्स अच्छी है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। इसमें दोस्तों थोड़ी हार्ड है, नॉर्मल है, सारे फोर्स के बारे में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन कल वाले वीडियो में आ जाएगा, उसमें मैं सारे फोर्स के बारे में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। देन दोस्तों आज मैं आपको बता दूं पूरा ध्यान से देना है। और आप पोस्ट प्रेफरेंस में दोस्तों ऑप्शन शेयर करना चाहते हो, देखिए बीएसएफ के लिए आपको पोस्ट प्रेफरेंस में ए चॉइस करना है, सीआईएसएफ के लिए बी, सीआरपीएफ के लिए सी, एसएसबी के लिए डी, आईटीबीपी के लिए ई और असम राइफल के लिए एफ और एसएसएफ के लिए एच। और मेरे ख्याल से अगर आपको पोस्ट प्रेफरेंस जिस टाइप का चॉइस करना है, सबसे पहले आपको देना चाहिए आपके एसएसएफ, उसके बाद आपको देना चाहिए सीआईएसएफ, उसके बाद दोस्तों आपको देना चाहिए क्या एसएसबी, और उसके बाद दोस्तों आप आईटीबीपी, सीआरपीएफ, बीएसएफ कुछ भी दे सकते हो, क्योंकि इस टाइप से सीक्वेंस रखोगे तो आपका जितना भी नंबर मिलेगा आपको उसी टाइप के पोस्ट मिलने वाले हैं और ये आपके लिए बहुत ही बड़ा बेनिफिशियल चीज रहने वाला है। देन दोस्तों अगर हम लोग और थोड़ा सा आगे जाते हैं कि अब दोस्तों क्या गलती होता है सबसे मेजरली, तो उसको बताने से पहले एक चीज और बात दूं, अगर आप एसएसजीडी की नई वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो और आपका टोटली दोस्तों सिलेबस कंप्लीट नहीं है, देन दोस्तों मैथ का, रीजनिंग का, जीके जीएस का कहाँ से प्रॉब्लम सॉल्व करो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा और कोई पढ़ाने वाला भी नहीं है, तो आपके लिए चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट गाइड बुक मार्केट में आ चुकी है, जिसमें दोस्तों आपको 2800 प्लस बहुमूल्य क्वेश्चन मिलने वाले हैं, 305 आपको सॉल्व पेपर मिल जाएगा और ये दोस्तों बुक आपके पूरे प्ले सेक्शन में मदद कर देगी। इसमें मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सबका दोस्तों आपको पूरा कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा और ये दोस्तों आपके सिस्टम पूरी पूरी मदद कर देगी। इसी के साथ इनकी एक गाइड बुक भी आ जाती है, दोनों बुक आपके सिस्टम में पूरी मदद करने वाली है। इस बुक को आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ऑफलाइन परचेस कर सकते हो, ये आपके सिस्टम में पूरी पूरी मदद कर देगी।
देन दोस्तों अब बात करते हैं हम लोग मेन टॉपिक के बारे में कि अब दोस्तों सबसे बड़ी गलती क्या होती है। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट की सबसे बड़ी गलती होती है मूल निवास प्रमाण पत्र। इसमें क्या होता है, जैसे कि अब दोस्तों मैं रहने वाला हूँ उड़ीसा का, देन दोस्तों मैं बिहार गया और बिहार एरिया का दोस्तों मैं बहुत दिन से बिहार में रह रहा हूँ, लेकिन वहां पे मेरा कोई भी घर वर नहीं है। अब मैंने दोस्तों वहां पे पूरा मूल निवास प्रमाण पत्र में दोस्तों मैंने जब वहां पूछा गया कि आप कहाँ के रहने वाले हो, तो मैंने दोस्तों आपने बिहार सिलेक्ट कर दिया, लेकिन मेरे पास वहां का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है ही नहीं। तो बाद बाकी जब मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जाऊंगा तो हमको डायरेक्ट रिजेक्ट कर दिया जाएगा, वहां पे कोई बात मेरा सुनने वाला होगा ही नहीं। तो ये दोस्तों सबसे बड़ी गलती करते हैं और बहुत सारे बच्चे इस गलती की वजह से फंस जाते हैं, भैया आपको समझ में नहीं आया सौरभ भैया क्या कर सकते हैं। तो उस टाइम पे दोस्तों कुछ नहीं हो पाएगा। इसी टाइम फॉर्म अप्लाई के टाइम इस बात का आपको ध्यान रखना है, जिस स्टेट से हो उसी स्टेट को। तो इस फॉर्म अप्लाई के टाइम पांच बातों का ध्यान रखना मैं आपको पहले बता दूं। पहले पापा मम्मी का नाम बिल्कुल भी सही होना चाहिए, एक भी गलती मत करना। अगर गलती है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट में गलती है, जैसा है वैसे ही फिलअप कर दो, ठीक है ना। जो भी डॉक्यूमेंट में गलती है उसको ठीक कर दो, अपने से साइंटिस्ट मत बनो कि हम उसको ठीक करके डालेंगे। जो भी डॉक्यूमेंट में जैसा है उसी टाइप का मम्मी पापा का नाम देना चाहिए। और सबसे बड़ा डॉक्यूमेंट है टेंथ सर्टिफिकेट आपका, क्योंकि इसी के बेस से आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो। दूसरा, जो मैट्रिक का दोस्तों जो रोल नंबर होता है ऊपर में, उसको दोस्तों सीरियली सही से देख के चेक करना है। तीसरा, जो भी दोस्तों आप आ, क्या बोलते हैं, जैसे कि आप एस सी एस टी हो, ओबीसी हो, जनरल हो, जो कैटेगरी के हो उसी कैटेगरी में आपको फॉर्म को सिलेक्ट करना है, किसी अलग कैटेगरी में जाकर ठोक नहीं देना है। देन दोस्तों इससे क्या होगा, आप जो कैटेगरी के हो और उसी कैटेगरी में फॉर्म अप्लाई करना। तीसरा, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हो उसी स्टेट के मूल निवास प्रमाण पत्र का ऑप्शन वहां पे सिलेक्ट करना, ठीक है ना। बिहार करना तो बिहार, असम, छत्तीसगढ़, जिस स्टेट के उसी स्टेट का सिलेक्ट करना। बाद में क्या होता है भाई, नौकरी हो जाने के बाद ही बच्चों को रिजेक्शन आता है, तो उस चीज का आपको ध्यान रखना है। और पांचवा सबसे बड़ी बात कि पोस्ट प्रेफरेंस का ऑप्शन सबसे ध्यान से देना है। अगर एक बार आप पोस्ट प्रेफरेंस के ऑप्शन में कुछ भी गलती कर देते हो और एक बार एसएसडी का आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया, दोबारा आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, डायरेक्ट बाई रिजेक्शन, बता दे रहा हूं। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। और पोस्ट प्रेफरेंस का ऑप्शन में दोस्तों मैं आपको साफ साफ बता दूं, अगर आप पोस्ट प्रेफरेंस चॉइस करना चाहते हो तो भाई पूरा ध्यान से करो। कल मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो लाने वाला हूं, उस वीडियो में आपको सारी जानकारी देना हो किस पोस्ट में कैसा रहेगा और क्या नहीं रहेगा। और देखिए पोस्ट आपने बोला था एटी फोर थाउजेंड है, देखिए पेपर में कटिंग आया था, आरटीआई का रिपोर्ट आया था, तो मेरे को लगा शायद वैकेंसी आ सकती है, बट छब्बीस हजार वैकेंसी आई, तो इसका मतलब ये नहीं कि वैकेंसी बढ़ेगी नहीं, वैकेंसी और बढ़ेगी। ये जो आपके छब्बीस हजार वैकेंसी है, नेक्स्ट ईयर भी वैकेंसी बढ़ी थी, इस ईयर भी आप देखना छब्बीस हजार वैकेंसी, कब देखते थे चालीस हजार की वैकेंसी हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। चालीस हजार ना हो तो तीस हजार तो अप्रॉक्स पक्का पहुंच ही जाएगी, वैकेंसी बढ़ेगी क्योंकि इलेक्शन है सर पे, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी दोस्तों भाई पूरा प्रेशर है सर पे, तो वैकेंसी तो कंफर्म बढ़ेगी। तो वैकेंसी का परेशान नहीं होना। और मैं बता दूं छब्बीस हजार में से सिर्फ एक वैकेंसी पे तो नौकरी चाहिए, ऐसा थोड़ी है कि आप दो वैकेंसी पे नौकरी ले लोगे, बीएसएफ में भी चल जाओगे, एसएसएफ में चल जाओगे, नहीं ना, एक ही वैकेंसी पे नौकरी लेनी है, तो बस उस एक वैकेंसी के लिए आज मेहनत करनी है। एक गलती आपका लाइफ बर्बाद हो जाएगा। इसलिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पूरा ध्यान से फॉर्म अप्लाई करना है। और भाई पोस्ट के बारे में बात करूं तो बस एक पोस्ट में नौकरी लेना है और उसके लिए जान ला के मेहनत करनी है, और अपने लिए नहीं अपने पूरे खानदान के लिए इंस्पिरेशन बनना है और मेहनत करना है। और देन दोस्तों पूरे जी जान लगा देना, और आपकी बार सिलेक्शन किसी का बाप तुम्हारा नहीं रोक सकता एसएससी 2024 में। और डीमोटिवेट बिल्कुल मत होना, वैकेंसी कम है, ये है वो है, कुछ नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वैकेंसी कम है मेरे भाई।
वैकेंसी अगर मैं बताऊं दस वैकेंसी भी आई होती ना, अगर तुम लगन से पढ़ाई कर रहे होगा ना, तुम्हारा एक वैकेंसी पे तुम्हारा नौकरी होगा। और अगर तो पचास हजार ही वैकेंसी आएगी ना और देन से तुम लगन से पढ़ाई नहीं करोगे तुम्हारा नौकरी नहीं होगा। क्योंकि नौकरी सिर्फ उसी का होगा जो कर के मेहनत करेगा, दम के पढ़ाई करेगा और आपकी बार सिलेक्शन लेके आएगा। जो मेहनत करेगा उसी का सिलेक्शन होगा। इसलिए मेहनत पे विश्वास रखो, ना कि बातों में। जय हिंद, जय भारत। रवि मेरे सारे भाई, कल मैं पूरा दोस्तों पोस्ट वाइज आपको वीडियो बना के लाने वाला हूं। मैंने सब कुछ रेडी कर लिया, बस एडिटिंग करना बाकी है। कौन सा पोस्ट प्रेफरेंस आपको देना चाहिए, इसीलिए भाई कल वाली वीडियो का वेट करना। आज एसएससी का फॉर्म अप्लाई कोई भी मत करना, जो भी मेरे वीडियो देख रहे हैं फॉर्म अप्लाई के लिए दोस्तों एक्चुअली मैं आपको डेट मेंशन कर दूंगा। आप दोस्तों कल या परसों फॉर्म अप्लाई करना, क्योंकि उस टाइम पे आपको सारी जानकारी हो जाएगी कौन सा पोस्ट आपके लिए अच्छा है, कौन सा खराब है। क्योंकि जब आप दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने जाओगे तो पोस्ट प्रेफरेंस का ऑप्शन सबसे मेन है। तो मैं सारी पोस्ट की आपको जानकारी दूंगा और कल बताऊंगा कैसे आपको फॉर्म अप्लाई के टाइम पोस्ट प्रेफरेंस का ऑप्शन देना चाहिए और कैसे आपका दोस्तों बेस्ट पोस्ट रहने वाला है। ठीक है, तो आपका भाई आपके साथ है, फिर फिक्र की क्या बात है।